हेलो फ्रेंड, कैसे आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आपको हमारे Desi Rasoi bihari में स्वागत है और आज मैं एक नया रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बहुत ही स्पेशल है, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही टेस्टी और चटपटा बनाने जा रही है। तो यहाँ पे मैं भिंडी बनाने जा रही हूँ, तो अचारी भिंडी बना रही हूँ। जैसे अचारी बैगन बनाते हैं उसी तरह से अचारी भिंडी बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम भिंडी को धो के अच्छे से कट कर ली। इसे बड़े बड़े टुकड़े में आपको कट करना है। और यहाँ पे गैस पे मैंने रख दी कढ़ाई और कढ़ाई मेरा गर्म हो गया है। इसमें आपको डालना है सरसों का तेल। तो तीन से चार चम्मच मैंने सरसों का तेल डाल दी हूँ और उसमें एक चम्मच जीरा और उसके बाद जो है एक चम्मच पंच फोरन डालना है। थोड़ी सी आपको इसमें हींग डाल देना है। ये जो भिंडी बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटा बनेगा। जिसको नहीं पसंद होगा भिंडी खाना उसे भी पसंद आएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने भिंडी आपको धो के कट करके दिखा दी थी। अब मैं यहाँ पे भिंडी डाल देती हूँ और भिंडी डालने के बाद जो है सो इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। तो भिंडी बहुत सारे लोग को इसलिए नहीं पसंद है क्योंकि भिंडी जो थोड़ा चिपचिपा सा होता है, इसके लिए बहुत सारे लोग नहीं पसंद करते हैं। तो उस चिपचिपा को हटाने के लिए आज मैं एक सीक्रेट आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे आपका भिंडी बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं होगा, बहुत ही सुंदर, बहुत ही टेस्टी लगेगा और सभी लोग पसंद करेंगे। दाल चावल के साथ भी ये अचारी भिंडी जो है सो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी तरीके से। तो आपको क्या करना है, इसमें सीक्रेट चीज़ जो मैंने बताई वो आपको ये है कि आप थोड़ा सा इसमें विनेगर डाल दीजिए या फिर आधा नींबू काट करके उसका रस डाल दीजिए। जैसे आप नींबू का रस डालिएगा आपका जो है सो भिंडी से जितना भी चिपचिपा है वो सारा हट जाएगा और भिंडी बहुत ही अच्छी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी विनेगर डाल दी हूँ, आधा चम्मच के लगभग, और इसे ढक के पका दी। तो आप देख रहे हैं कि ये चिपचिप नहीं लग रहा है, इससे पहले लग रहा था देखने में ही। अब मेरा भिंडी जो है सो पक के तैयार हो गया है। तो अब जाके मैं इसमें मसाला ऐड करना है आपको, बहुत ही ज़्यादा नहीं पकाना है। देखिए कितना अच्छा इसमें मैंने नमक नहीं डाली, इसलिए एक भी भिंडी आपको टूटेगा नहीं। यहाँ पे दो चम्मच जो है सो मैंने लाल मिर्च पाउडर डाली हूँ, एक चम्मच जो है सो हल्दी पाउडर डाली हूँ और दो चम्मच आपको धनिया पाउडर डालना है। उसके बाद जैसे आपको आधा चम्मच के लगभग गरम मसाला डालना है और आधा चम्मच आपको काली मिर्च पाउडर डालना है। ये सारे मसाला नॉर्मल है जो कि सब मतलब रोज़ के किचन में ये अवेलेबल होती है और हर सब्ज़ी में ये मसाला जो है हम डालते हैं। तब इन सारे मसाला को इस तरह से भिंडी में मिक्स कर देना है और आंच जो है गैस का थोड़ा सा धीमी कर देना है ताकि मसाला आपका जले नहीं। इसमें पानी भी नहीं डालना है मसाला के साथ। इस तरह से इसे फ्राई करना है कि सारा मसाला एक भिंडी के जो है सो अच्छे से कोट हो जाए। तो देखिए अब मैं बाद में जो है सो जब मेरा भिंडी पक जाए तब जाके आपको इसमें नमक डालना है। यहाँ पे नमक स्वाद अनुसार आप डालिएगा, तो नमक डाल दी हूँ। इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। उसके बाद आपको इसे दो मिनट और पकाना है और आपका अचारी भिंडी बन के तैयार हो गया है। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दीजिए और ऑल दबा दीजिए ताकि कोई भी वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो देखिए मेरा भिंडी जो है बन के तैयार हो गया है। अब इसे रोटी के साथ, पराठा के साथ, दाल चावल के साथ खाइए और सभी को खिलाइए। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।